अगर आपका भी तीखा, चटपटा और खट्टा सा, कुरकुरा सा, करारा सा कुछ खाने का मन करे तो आप सोचते हैं कि हम क्या बनाएँ क्या बनाएँ जो फटाफट से बन जाए और खाने में बहुत ही टेस्टी लगे और जो भी खाए इसको तो वो बार बार मांगे, है ना? तो फ्रेंड्स, आज हम आपको एक बहुत ही सरल सी, बहुत ही अच्छी सी रेसिपी बताते हैं। उसके लिए हमें चाहिए उबला हुआ आलू। तो देखिए, ये आलू उबला हुआ है। अगर आपके पास उबला हुआ आलू नहीं रखा है तो आप उसको उबाल लीजिए। और ये मैंने आलू मेरे पास उबला हुआ रखा था तो मैंने ये ले लिया। आलू को हमने छील लिया है, उसको अच्छे से इस तरह से फोड़ लिया है। इस तरह से देखिए, आलू को मैंने फोड़ लिया है। और अब हमने प्याज को कद्दूकस कर कद्दूकस कर लेंगे, नहीं तो हम चॉप कर लेंगे, नहीं तो हम बारीक काट भी सकते हैं। और फिर हमने ली है यहाँ सरसों, जिसको हम राई भी बोलते हैं, जो हम पोहा में डालते हैं, सांभर में, डोसा में डालते हैं ना, वही वाली राई। अब हम तेल को गरम करेंगे। तेल हमने सरसों का लिया है, इसमें हम डालेंगे राई। उसके बाद इसमें डाल देंगे प्याज, कटा हुआ प्याज डालेंगे और इसको हल्का सा भून लेंगे। ज़्यादा नहीं भूनना है हमें, क्योंकि हमने ब्रेड का यूज़ किया है। ब्रेड के अंदर हमें स्टफिंग करनी है तो उसके लिए हम ये मसाला तैयार करेंगे। तो यहाँ पर आलू में ही हम डाल देंगे सभी मसाले, जैसे हल्दी पाउडर, नमक स्वाद अनुसार और धनिया पाउडर, थोड़ी लाल मिर्च, अमचूर पाउडर, जिसको हम पिसी खटाई भी बोलते हैं, और थोड़ी सी सौंफ डाल दीजिए। सौंफ से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है हमारी डिश में। तो सौंफ आप ज़रूर डाल दीजिए, चाहे आप पिसी डाल दीजिए, चाहे आप खड़ी सौंफ डाल दीजिए। उसके बाद देखिए प्याज हल्का भुन गया था, उसके बाद मैंने उसे डाल दिया है टमाटर और हरा मिर्चा। टमाटर को भी मैंने बारीक किया था, हरी मिर्च को भी मैंने बारीक किया था। तब तक हमारा मसाला तैयार होता है, उसमें हम अब हमने लिया है यहाँ पर बेसन। बेसन में डालेंगे हम हल्का सा नमक और इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका घोल बना लेंगे। जैसे हम पकौड़ी का घोल बनाते हैं उसी तरह से हम इसका घोल भी बना लेंगे। पानी हम थोड़ा थोड़ा ही डालेंगे जिससे हमारे बेसन में लम्स ना पड़े। तो इस तरह से थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसको हम अच्छे से फेंट लेंगे और फिर इसको साइड में रख देंगे। तब तक हम मसाले की तैयारी कर लेंगे। बेसन भी तब तक हमारा फूल जाएगा। तो यहाँ पर टमाटर भी हमारे गल गए हैं, आप देख सकते हैं टमाटर भी अच्छे से गल गया। उसके बाद हमने जो आलू मैश किए हुए रखे थे वो इसमें डाल देंगे इस तरह से।
और इसको अच्छे से भून लेंगे। ऊपर से हरा धनिया भी ज़रूर डालेंगे, क्योंकि हरा धनिया से ना देखने में भी बहुत अच्छी लगती है हमारी रेसिपी और खाने में भी बहुत अच्छी लगती है। तो बेसन भी हमारा बिल्कुल परफेक्ट तरह से हो चुका है, देखिए। और आलू भी हमारा तैयार हो गया है, बस थोड़ा सा इसको इसको और भूनेंगे और फिर इसको एक बर्तन में निकाल देंगे जिससे ये जल्दी से ठंडा हो जाए। और इसमें आपको अगर राई नहीं डालनी तो आप इसको जीरा से भी तड़का लगा सकते हैं। यहाँ पर मैंने ली है ब्रेड, फ्रेश ब्रेड है ये, देखिए। मसाले को मैंने आलू वाला जो मसाला था उसको मैंने एक बर्तन में निकाल दिया है। इस तरह से जल्दी ठंडा हो जाएगा इसलिए मैंने इसको बड़े बर्तन में निकाला है। अब हम ब्रेड लेंगे और इस तरह से आलू को इसके ऊपर रख देंगे। जैसे हम सैंडविच बनाते हैं ना, ब्रेड को इसके ऊपर अच्छे से फैला देते हैं, सॉरी आलू को फैला देते हैं ब्रेड के ऊपर, मैं भी उल्टा बोल गई ना। तो आलू को फैला देंगे ब्रेड के ऊपर और इसके ऊपर एक ब्रेड और रखेंगे इस तरह से और फिर इसको कट कर देंगे। जैसे शेप में आपको कट करना है, ट्रायंगल शेप में कट करना है एंड रेक्टेंगल शेप में कट करना है, जैसे भी कट करना है आप कर लीजिए। तो यहाँ पर मैं इस तरह से ट्रायंगल शेप में कट कर लेती हूँ इसको इस तरह से। इस तरह से ना देखने में भी अच्छी लगती है ब्रेड। इस तरह से मैंने कट कर लिया और साइड से जो आलू दिखते हैं ना वो बहुत अच्छे लगते हैं। देखिए मैंने सारी ब्रेड को भर लिया है और देखने में तो ये इतनी अच्छी लगती है ना और खाने में भी बहुत ही अच्छी लगती है। चाय के साथ इसको हम खा सकते हैं, हरी धनिया की चटनी के साथ खा सकते हैं, सॉस के साथ इसको खा सकते हैं। तो यहाँ पर हम एक ब्रेड को उठाएँगे और बेसन जो हमने घोल के रखा था उसमें इसको हम अच्छे से इस तरह से डिप करेंगे ऐसे। और कढ़ाई में मैंने ऑयल को गर्म होने के लिए रख दिया था। ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। उसके बाद इसमें हम इस तरह से इसको डाल देंगे, ब्रेड पकौड़ों को डाल देंगे और दूसरा भी हम इसी तरह से इसमें अच्छे से डिप करेंगे और गरम तेल में डाल देंगे, फिर इसको डीप फ्राई कर लेंगे। बच्चों को तो ये रेसिपी बहुत पसंद आती है गाइस, बच्चे क्या बड़ों को भी ये बहुत पसंद आती है। बस एक बार आप बना कर देखिए, अगर आपने नहीं बनाई है तो, अगर बनाई है तो, तो बहुत ही अच्छी बात है, अगर नहीं बनाई है तो आप एक बार इसको ज़रूर बना कर देखना। तो देखिए हमारे ब्रेड पकौड़े अच्छे से डीप फ्राई हो गए हैं और कलर इनका बहुत अच्छा आया है, है ना। हम चाहें तो बेसन में थोड़ी सी सूजी भी मिक्स कर सकते हैं, अगर आपको और भी करारा चाहिए तो आप इसमें थोड़ी सी सूजी मिक्स कर लें तो हमारे ब्रेड पकौड़े और भी ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे। सो गाइस ये है हमारा आज का ब्रेकफास्ट।
bread pakauda, जो खाने में बहुत अच्छा लगता है। और मेरे हस्बैंड बहुत दिन से बोल रहे थे, ब्रेड पकौड़ा बनाओ, ब्रेड पकौड़ा बनाओ। तो फाइनली आज मैंने उनके लिए ब्रेड पकौड़ा बना दिया। और कैसी लगी हमारी ये रेसिपी आपको? आई होप आपको पसंद आई हो। और अगर पसंद आई है तो प्लीज़ कमेंट करके बताना और मेरी रेसिपी अपने फ्रेंड्स में, अपने फैमिली में शेयर भी करना। जल्दी मिलते हैं आपसे। Bye bye and take care.